Greetings to all. ये वीडियो समाज सुधार आंदोलन और कानून चैप्टर का ही कंटिन्यूएशन है। और आपके जानकारी के लिए मैं बता दूँ कि मेरे हर वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होता है, जिसे आप देख सकते हैं, ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। मैंने पिछले वीडियो में जो बताया था, इसके अतिरिक्त भी अन्य आंदोलन भी हुए हैं, जो कि आर्थिक सुधार, सामाजिक सुधार, धार्मिक रूढ़ियों को समाप्त करके एक समताकारी धर्म और समाज की स्थापना करने का, का प्रयास उन्होंने किया। ऐसे आंदोलनों में थियोसोफिकल सोसाइटी, सत्यशोधक समाज, श्री नारायण धर्म परिपालन आंदोलन तथा स्वतंत्रता आंदोलन के अंतर्गत तिलक एवं गांधी जी द्वारा किए जाने वाले प्रयत्न महत्वपूर्ण हैं। इनके अतिरिक्त मुसलमानों, सिखों तथा जनजातियों ने भी अनेक समाज सुधार के आंदोलन चलाए। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि 19वीं शताब्दी को भारत के नवजागरण काल का युग कहना अतिशयोक्ति नहीं होगा, क्योंकि इस समय में भारत के धर्म सुधार और राष्ट्रीय चेतना को जगाने के लिए, धार्मिक अंधविश्वासों और कुप्रथाओं को रोकने के लिए, सामाजिक कुप्रथाओं को रोकने के लिए लगातार एक से एक महापुरुषों ने अनेक कार्य किए और समाज में अपने अनेक योगदान दिए। अब ये जो समाज सुधार आंदोलन किए गए, इनका समाज पर क्या प्रभाव पड़ा, इसको हम देख लेते हैं। आप लोग को कई एक बार प्रश्न भी आता है कि समाज सुधार आंदोलन का सामाजिक प्रभाव क्या-क्या हुआ। तो ये हम देख लेते हैं कि क्या इसके सामाजिक प्रभाव पड़े हैं, जिसमें पहला है धार्मिक समन्वय एवं मानवतावाद। तो राजा राम मोहन राय के ब्रह्म समाज से लेकर स्वतंत्रता आंदोलन के समय तक सभी विचारकों ने हिंदू धर्म से संबंधित व्यवहारों में इस तरह परिवर्तन करने पर बल दिया जिससे हिंदू धर्म को अधिक उदार और मानवतावादी बनाया जा सके। सभी सुधारकों ने धार्मिक अंधविश्वासों, बेकार के आडंबरों तथा पौराणिक और स्मृतिकालीन हिंदू धर्म का विरोध किया। स्मृतिकालीन कहने का मतलब होता है कि धर्म का वो रूप जो कि लिखित नहीं है, किसी के स्मृति पर आधारित है। जैसे कि किसी ने आपको बताया, आप सीख लिए, याद किए, फिर आपके बाद आपके आने वाली पीढ़ी को आपने उसी तरह उस तरीके से बताया और वो सीखा। तो इसी बताने के क्रम में जैसे कि एक आम धारणा है कि बातें जितनी बार मुंह बदलती हैं उतनी बार उसके अर्थ भी बदल जाते हैं, क्योंकि बताने वाला का वो, वो अपना दृष्टिकोण भी उसमें कहीं ना कहीं समाहित हो जाता है।
तो स्मृतिकालीन कहने का मतलब है कि बताने वाले ने अपनी स्मृति के हिसाब से जो दूसरे को बताया तो इसी तरह क्रमशः वो कई सौ सालों तक हस्तांतरित होते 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 किसी स्मृति के बल पर वो हस्तांतरित हो रही है। तो इसमें ये भी यही होता था कि जो उसकी मूल बातें हैं, जो मूल तत्व हैं, वो कहीं विलुप्त हो जाती थी और अपने अपने भावना के अनुसार लोग उसमें उसके उद्देश्य को डाल देते थे। तो स्मृति के कालीन हिंदू धर्म जो था, वो विरोध करने के लायक था, क्योंकि उसमें बहुत ही पाखंडवाद का समावेश हो चुका था। इस समय ऐसे हिंदू धर्म को विकसित करने का प्रयत्न किया गया, जिसमें सामाजिक समानता और मानव सेवा का स्थान प्रमुख हो। और इसके बाद है जातिगत भेदभावों में कमी। तो हमने इसका कई एक बार ज़िक्र किया है कि सुधार आंदोलन के द्वारा कैसे सब जातिगत छुआछूत के जो नियम होते थे, सामाजिक असमानताएँ जो होती थी, उनको भी दूर करने का प्रयास किया गया, क्योंकि ये निम्न जातियों का ऐसे बहुत शोषण होता था जिससे किस फिर निम्न जातियों का शोषण होता था उसे रोकने के लिए कड़ा विरोध किया गया, जिसके फलस्वरूप भारत में स्वतंत्रता के बाद एक ऐसी सामाजिक चेतना विकसित होने लगी जो जाति के मध्यकालीन नियमों के विरोध में थी। ब्रह्म समाज, आर्य समाज तथा रामकृष्ण मिशन के प्रयत्नों ने से खान पान संबंधी जातिगत प्रतिबंध कमज़ोर पड़ने लगे। मतलब हर जाति के लोग एक दूसरे के यहाँ खाना पीना शुरू कर लिया। हम्म, विधवा पुनर्विवाह पहले की तरह निंदनीय नहीं रह गया, क्योंकि पहले विधवाओं के लिए भी बहुत कठोर जीवन पद्धति हुआ करती थी और उनके पुनर्विवाह की बात तो भी कोई सोच भी नहीं सकता था। लेकिन इन समाज सुधारकों के प्रयास के द्वारा फिर जो छोटे छोटे उम्र में बहुत सी बच्चियाँ विधवा हो जाया करती थी, क्योंकि बाल विवाह होते थे और बाल विवाह होने के कारण क्या था और उस समय बहुत सी बीमारियाँ वगैरह कुछ भी हुई तो हमारी चिकित्सा पद्धति, हमारी साइंस इतनी डेवलप्ड नहीं थी कि बीमारियों का इलाज सही तरीके से हो पाता। तो बहुत से छोटे छोटे उम्र में भी बच्चों का निधन हो जाता था, वो मर जाते थे। तो इसका परिणाम क्या होता था कि जब बाल विवाह हो गया छोटी छोटी बच्चियों का विवाह कर दिया गया है और उनके पति अगर मर जाते हैं, छोटी उम्र में ही अगर मर जाते हैं तो उन बेचारी बच्चियों को ससुराल का मुँह देखे बगैर ही आजीवन विधवा का जीवन और सारे सुखों का परित्याग करके उन्हें जीवन जीने के लिए बाध्य होना पड़ता था। और ये जैसे कि ये ये बातें कहना तो आसान है, पर ये बहुत मुश्किल है किसी के लिए भी ये सब ये सब झेल पाना। तो ये बहुत अमानवीय बात है कि किसी को आप उसके जीवन जीने के अधिकारों से आप वंचित कर दें, आप उसके लिए सारे संसार के सुखों को आप बंद कर दें, तो ये बहुत गलत बात है। तो इन सब चीज़ों का विरोध किया गया। फिर विधवा पुनर्विवाह विवाह को भी फिर निंदा नहीं की जाने लगी कि क्योंकि ये समझा जाने लगा कि एक कम उम्र की बच्ची को फिर से अपने नए जीवन जीने का पूरा हक होता है।
जाति पंचायतों की निरंकुशता लगभग समाप्त हो गई, क्योंकि जाति पंचायत में निरंकुश होते थे, वो अपनी मनमानी करते थे। विभिन्न जातियों ने एक दूसरे के व्यवसायों को अपनाना आरंभ कर दिया। तो इस प्रकार जातिगत नियम भी कमज़ोर पड़े। वैवाहिक कुरीतियों में भी सुधार हुआ, जैसे कि वैवाहिक कुरीति मतलब विवाह से संबंधित जो खराब नियम है है ना, गलत नियम जो है उनका सुधार। तो भारत की सामाजिक संरचना को विघटित करने में विवाह से संबंधित कुरीतियाँ सबसे ज़्यादा अधिक, सबसे अधिक उत्तरदायी थीं। बाल विवाह, बहुपत्नी विवाह। बहुपत्नी विवाह का मतलब होता है पहले तो बाल विवाह बता दूँ, जब सबसे बहुत छोटी उम्र में जब किसी लड़के और लड़की की विवाह कर दी जाती है तो उसे बाल विवाह कहते हैं हम। और बहुपत्नी विवाह मतलब एक पुरुष की एक से अधिक पत्नियाँ जब हो जाती हैं तो उसे बहुपत्नी विवाह कहते हैं। दहेज प्रथा, विधवा पुनर्विवाह पर नियंत्रण, बेमेल विवाह तथा अंतरजाति विवाह, विवाहों पर नियंत्रण। अंतरजाति विवाह मतलब एक जाति जब के लोग जब दूसरी जाति के यहाँ अपने विवाह करना चाहते हैं तो उस पर नियंत्रण लगा हुआ था, जातिगत नियमों के आधार पर मना था कि ऐसे नहीं करना है। आदि ऐसी समस्याएँ थी जिनके फलस्वरूप हिंदुओं का सामाजिक और पारिवारिक जीवन विघटित होता रहा था। ये जितने भी नियम थे इन सभी नियमों का विरोध किया गया है ना, और इनके लिए कानून बने। तो भारत में पहली बार बाल विवाह निरोधक अधिनियम पास हुआ, विधवा पुनर्विवाह को कानूनी मान्यता दे दी गई तथा बहुपत्नी विवाह का प्रचलन कम होने लगा। भारत में स्वतंत्रता के बाद हिंदू विवाह से संबंधित सभी कुरीतियों को दूर करने के लिए जो व्यापक सामाजिक विधान पास हुए थे, वे 19वीं शताब्दी में आरंभ होने वाले समाज सुधार आंदोलनों की चेतना से ही प्रभावित थे। तो इस प्रकार वैवाहिक जीवन की कुरीतियों को भी बदलने का प्रयास किया गया। फिर है, स्त्रियों की स्थिति में सुधार हुआ, क्योंकि अब जो स्त्रियों को एक इतना शोषण किया जा रहा था, सती प्रथा के नाम पे उन्हें कम उम्र में ही मार दिया जाता है। अगर उनके पति की मृत्यु हो गई तो पत्नी को भी अपने पति की जलती हुई चिता में बलपूर्वक उठाकर फेंक दिया जाता था। और देवदासी प्रथा के नाम पर भी मासूम लड़कियों को मंदिरों में अमान मंदिरों में अमानवीय शोषण का शिकार होना पड़ता था। वेश्यावृत्ति को सामंतवादी समाज ने अपना नैतिक अधिकार समझ रखा था। पर्दा प्रथा के कारण स्त्रियों का जीवन अंदर ही अंदर घुट रहा था। स्त्रियों के को संपत्ति से संबंधित कोई अधिकार नहीं दिए गए थे। संयुक्त परिवार में नारी जीवन का अमानवीय शोषण का ढंग बन चुका था। तो स्त्रियों को धार्मिक क्रियाओं में भाग लेने अथवा शिक्षा प्राप्त करने का कोई अधिकार नहीं था।
तो इस प्रकार हम देखते हैं कि पशु से ज़्यादा शोषित हो रही थी स्त्रियाँ उस समय में। विभिन्न सुधार आंदोलनों के प्रभाव से स्त्रियों को पुरुषों के समान अधिकार देने की मांग की जाने लगी और स्त्रियों का सहभाग बढ़ना प्रारंभ किया गया और बहुत से स्त्रियों के लिए शिक्षण संस्थाएँ खुली। सो यहाँ तक कि इस, फिर इसका प्रभाव इस तरह बढ़ने लगा कि बाद में स्वतंत्रता आंदोलन में भी स्त्रियों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और पर्दा प्रथा समाप्त होने लगा। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि आज हिंदू स्त्रियों को परिवार, समाज, धर्म, राजनीति, शिक्षा तथा संपत्ति के क्षेत्र में पुरुष को के समान ही अधिकार मिल चुके हैं। इसके बाद है शिक्षा का प्रसार। तो समय काफ़ी जागृति, सामाजिक जागृति आई जिसके कारण की शिक्षा का प्रसार हुआ और हमारा समाज आज एक शिक्षित समाज है और सामाजिक आर्थिक रूप से हम बहुत परिवर्तित हो चुके हैं। इसके बाद है राष्ट्रीय चेतना का विकास। तो सुधार आंदोलन का एक और इससे बहुत अच्छा प्रभाव ये भी पड़ा कि धार्मिक अंधविश्वास और सामाजिक कुप्रथाएँ तरह तरह के भेदभावों को बढ़ाकर समाज को छोटे छोटे टुकड़ों में विभाजित करती रही हैं। तो समाज सुधार के प्रयत्नों से जब धार्मिक संकीर्णताएँ कम होने लगी तथा सामाजिक चेतना बढ़ी, तब राष्ट्रीय चेतना में भी वृद्धि होने लगी। भारत में सभी सुधार आंदोलनों के द्वारा लोगों को धार्मिक समन्वय, सामाजिक समानता, भेदभावों की समाप्ति तथा आपसी भाईचारे की प्रेरणा दी गई। इससे जाति, धर्म और क्षेत्र के आधार पर ब्रिटिश सरकार की फूट डालो और राज करो की नीति कमज़ोर पड़ने लगी। तो समाज सुधार आंदोलनों से उत्पन्न होने वाली राष्ट्रीय चेतना के फलस्वरूप ही भारत का राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन इतना महत्वपूर्ण बन सका। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि भारत में समाज सुधार आंदोलन के लिए बहुत प्रयास किए गए और उसमें बहुत अधिक प्रयास की आवश्यकता भी थी। अब हम यहाँ पे जब बात कर रहे हैं समाज सुधार आंदोलन की तो किसी भी चीज़ को सुधार करने की आवश्यकता कब पड़ती है? जब वो बिगड़ गया होता है, जब वो खराब हो चुका होता है। तो समाज सुधार की आवश्यकता कब पड़ी? जब हमारा समाज बहुत विघटित हो चुका था, बहुत खराब हो चुका था, बहुत बिगड़ चुका था, किसी के लिए स्वस्थ वातावरण नहीं था। तो इतने जब हम, जब हमारी कोई भी चीज़ें इतनी बिगड़ जाती हैं तो फिर हम उसके सुधार के लिए प्रयास करते हैं। तो उसी तरह से हमारा समाज बहुत विघटित हो चुका था और कुप्रथाओं, अंधविश्वासों, पाखंडों में इतना जकड़ चुका था और महिलाओं की स्थिति और दलितों की स्थिति इतनी खराब दीनहीन हो चुकी थी कि उनके उत्थान के लिए, उनके पुनरुत्थान के लिए के लिए, पुनर्जागरण के लिए समाज सुधार आंदोलन चलाए गए, जिसके कि बहुत ही सकारात्मक परिणाम हमें देखने को मिलते हैं। आज के लिए बस इतना ही है। अगले क्लास में इसी चैप्टर के सामाजिक विधान के बारे में या फिर सोशल लॉ के बारे में हम पढ़ेंगे। धन्यवाद।